आज हम पढ़ेंगे panchbhuj, एक बहुभुज जो दो भुजाएं अपनी दिशा में दी है, बहुभुज को पूरा करो। ये panchbhuj है, एक बहुभुज है जिसकी दो भुजाएं दी हुई है और हमने इसको कंप्लीट करना है। तो हम कैसे कंप्लीट करेंगे, इसके लिए हमें जो कल हमने सामान लिया था उसके अलावा हमें प्रोटेक्टर की ज़रूरत पड़ेगी। ये आपकी डी है, इसकी ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि मैंने आपको बताया था कि panchbhuj का जो एक कोण है वो एक सौ आठ डिग्री का होता है। तो मैं आपको बताता हूँ कैसे बनेगा ये। सबसे पहले हम इसकी दो स्थितियाँ लेंगे। ये पहली स्थिति है, पहली स्थिति मीन्स ये आपका ए और बी रेखा है, ये आपका ए बी रेखा है। अब दूसरी स्थिति करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे प्रकार रखेंगे और डी रखेंगे। और डी को आपको मैं बता देता हूँ, ये आपकी लाइन जो है, ये लाइन है, इस लाइन को हम ए बी रेखा के साथ, आधार के साथ लगाएंगे और ये ये जो आपकी लाइन है इसको हम पॉइंट पे यहाँ रखेंगे, इस पॉइंट को, ठीक है। तो मैं इसको आपको लगा के बताता हूँ यहाँ पे। ये देखिए, इस तरह से हम क्या करेंगे, हम इसका एंगल एक सौ आठ नाप लेंगे। जैसे ये आपका एक सौ दस, एक सौ नौ, एक सौ आठ, तो ये देखिए ये लाइन मैंने एक सौ आठ डिग्री, बिल्कुल एक सौ आठ डिग्री पे लगा दी। इसी तरह से आपने भी लगानी है। और फिर क्या करना है, जितनी आपकी ए बी रेखा है आपने उतने प्रकार खोलनी है। देखिए ये बिल्कुल ठीक है। और इस तरह से आपने इस रेखा को काट देना है। इसका नाम हम दे देते हैं सी, सी नाम हमने दे दिया है। अब आपने इसको कंप्लीट करने के लिए क्या करना है कि आपने ए इस रेखा का और इस रेखा का समद्विभाजन करना है। मैं आपको बताता हूँ समद्विभाजन कैसे होता है। इस तरह से हम ये लाइन लगा देंगे। हमने ए से बी नाप दिया और हमने रेखा लगा दी। अब हम समद्विभाजन करने के लिए क्या करेंगे, आधे से ज़्यादा प्रकार खोलेंगे। ये देखिए आधे से ज़्यादा हमने प्रकार खोल दी है और हम चाप लगा देंगे। इधर चाप हमने लगा दी है, हम इधर भी चाप लगा देंगे। इस चाप को पूरा भी लगा सकते हैं, ऐसे कोई बात नहीं। इधर भी हम चाप लगा देंगे, ऐसे लगा देंगे, और इधर भी हम चाप लगा देंगे इस तरह से। इस तरह से हम चाप लगाएंगे। और अब हम क्या करेंगे, ए पर प्रकार करके हम इस चाप को काट देंगे ऐसे। यहाँ भी हम इस चाप को ऐसे काट देंगे। इस चाप को हम थोड़ा सा डार्क कर देते हैं, ये डॉटेड लाइन होगी। और हमने सी पर प्रकार रखनी है और इस चाप को यहाँ पे काट देना है। इस चाप को हम यहाँ पे काट देंगे ऐसे। अब जहाँ ये चापें आपस में मिल रही है हम वहाँ से लाइन लगा देंगे, इनको चापों को आपस में मिला देंगे जहाँ ये कट रही है। यहाँ पे अच्छे से हमने फुट्टा पहले नापना है कि दोनों जगह पे सही हो, जहाँ पे दोनों चापें आपस में मिल रही है। यहाँ से हम डॉटेड लाइन लगाएंगे बिल्कुल ऐसे।
और यहाँ भी इन कटी हुई चापों को भी हम आपस में मिला देंगे। आप ये देख सकते हैं। सबसे पहले हमने अच्छे से फुट्टा एडजस्ट करना है ताकि आपकी लाइन अंदर बाहर ना जाए। जहाँ पे ये चापें कट रही है वहाँ पे अच्छे से फुट्टा रखना है। अब आप देखिए यहाँ पे जहाँ पे दोनों लाइनें आपस में मिल रही है, इस पॉइंट का नाम हमने दे दिया ओ। अब आप क्या करेंगे, ओ पॉइंट पर प्रकार रखेंगे आपने ए जितनी या सी जितनी, आप देख सकते हैं, ये देखिए बिल्कुल वहीं पे आ रही है। ये देखिए इतनी प्रकार खोल के आपने चाप लगानी है। इसको हम वृत्त नहीं कहेंगे क्योंकि वृत्त कंप्लीट होता है, ये कंप्लीट नहीं है, ये पूरा वृत्त नहीं हम लगाएंगे। आम भाषा में तो हम इसको वृत्त ही कहते हैं, पर ये वृत्त नहीं है। अब आप क्या करेंगे, आपने ए से बी, ए बी जितनी प्रकार आपने खोलनी है, ये देखिए इतनी प्रकार खोलनी है। सी आपने काट रखा है, सी से आप डी काट देंगे और आपने यहाँ से ए से आपने ई काट देना है इस तरह से। अब आप इसको वेरिफिकेशन के लिए ये जो पॉइंट है इस पॉइंट पर प्रकार करके यहाँ देख भी सकते हैं कि आपका सही है या गलत है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपका बिल्कुल सही आ रहा है इस तरह से। अब आपने इनको मिला देना है। पहले नाम दे देते हैं, ये सी है, ये आपका डी है, ये आपका ई है। इस तरह से आप इनके नाम भी दे देंगे और इनको आपस में मिला भी देंगे। इस तरह से हम इनको आपस में मिला देते हैं, ये देखिए। और ये देखिए अपनी स्थिति में ये ये दो भुजाएं अपनी स्थिति में दी हुई थी और इस इन्हीं की सहायता से हमने ये कंप्लीट कार्य किया है। यहाँ पे आपको मैं बता देता हूँ, यहाँ पे ये जो कोण है ये एक सौ आठ डिग्री का आंतरिक कोण, बाह्य कोण है बहत्तर डिग्री का। आप लिख भी सकते हैं, ना लिखो तो भी आपका प्रश्न गलत नहीं है। ये आपका पेंटागन जो है वो बन के पूरा हो गया। अगला प्रश्न हम करेंगे, ए बी रेखा पर सम विशेष ढंग से बनाओ।
shashatbhuj।
तो ये हम आज अगला प्रश्न करेंगे। ए बी रेखा पे हमने अष्ट हमने shashatbhuj बनाना है, छह भुज बनाना है विशेष विधि से। विधि का आपने ध्यान रखना है, दो विधियां हमारे पास, एक साधारण विधि है और एक विशेष विधि है। तो हम विशेष विधि से shashatbhuj बनाएंगे। तो आप देखिए ये हमारे पास दी हुई है ए बी रेखा। ये मुझे सबसे आसान जो क्वेश्चन लगता है वो यही है।
हम अब हम क्या करेंगे, ये हमने दी हुई ए बी रेखा ले ली है। हम क्या करेंगे, ए से बी जितनी प्रकार खोलेंगे। ये देखिए ए से बी जितनी हमने प्रकार खोल दी है और हम क्या करेंगे, इतनी ही चाप ऊपर को लगा देंगे इस तरह से। देखिए मैंने चाप लगा दी है बी से, अब हम ए से दूसरी चाप लगा देंगे। ये ए पे मैंने प्रकार रखी है और हम ये दूसरी चाप आप ऊपर को ये लगा रहे हैं। ये जहाँ पे ये दोनों चापें आपस में कट रही है, इस पॉइंट का नाम हम दे देंगे ओ। अब हम क्या करेंगे, प्रकार उतनी रखनी है। ये इसीलिए आसान है क्योंकि एक बार जितनी हमने प्रकार खोल दी है उतनी प्रकार हम देखो यहाँ से भी, वहाँ से भी और यहाँ से भी उतनी रहेगी। ये देखिए ए पर भी अब पूरी आ रही है। देखिए मैं इधर से दिखाता हूँ आपको, ये देखिए, और इधर से मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये बी पर भी जो है वो ये देखिए बिल्कुल उतनी आ रही। इसीलिए मुझे ये सबसे आसान जो प्रॉब्लम लगती है, ये सबसे आसान प्रश्न हमारे लिए है। ये देखिए हम इसमें भी इसी तरह से डॉटेड लाइन लगा देंगे। ये वृत्त हमारा जो है वो डॉटेड रहेगा। ये कंप्लीट वृत्त तो नहीं होता है, फिर भी हम इसको वृत्त ही कहते हैं। इसको अगर हम चाप का नाम देते हैं तो इसको हम कहेंगे दीर्घ चाप, क्योंकि पूरा वृत्त यहाँ से कंप्लीट ऐसे होगा तो इसको हम दीर्घ चाप भी कह सकते हैं। एक लघु चाप होती है, एक दीर्घ चाप होती है, तो ये दीर्घ चाप है। अब हम क्या करेंगे, प्रकार उतनी है जितनी हमने पहले खोल रखी है, इसको ज़्यादा कम नहीं करेंगे। हमने यहाँ से इसको चाप, एक चाप लगाएंगे, फिर इतनी प्रकार खोल के हम दूसरी चाप लगाएंगे, इतनी प्रकार खोल के हम तीसरी चाप लगाएंगे। आपने ध्यान रखना है जहाँ पे ये दोनों चापें आपस में मिल रही है वहीं पे आपने प्रकार रखनी है, आगे पीछे आपने प्रकार नहीं रखनी। इस तरह से लगाएंगे। वेरिफिकेशन के लिए आप माप सकते हैं। ये देखिए, ये देखिए बिल्कुल पूरा पूरा बैठ रहा है जहाँ से हमने जितने हमें चाहिए था। इसका नाम हम दे देते हैं सी, इस चाप का नाम हम दे देंगे डी, इस चाप का नाम हम देंगे ई, इसका नाम हम दे देंगे एफ। अब हम क्या करेंगे, बी से ई को, बी से सी को मिला देंगे। ये हमने बी से सी को मिला दिया है। हम सी से डी को मिला देंगे, हम डी से ई को मिला देंगे, हम ई से एफ को मिला देंगे।
ई से एफ को हमने मिला दिया। अब हम ए से एफ को मिला देंगे और ये आपका विशेष विधि से shashatbhuj छह भुज का जो प्रश्न है ये आपका सॉल्व हो चुका है। इसी तरह से हम बनाएंगे इसको।
गृह कार्य में आपने दोनों बहुभुज अच्छे से बनाने हैं, विशेष तौर पर panchbhuj का ध्यान रखना है। डी से आपने सही कोण नापना है तो ही आपका एंगल सही बनेगा, नहीं तो गलत बनेगा, इसका ध्यान रखना है। चैनल को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में बेल के आइकन को भी दबा दें ताकि आने वाले नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। यदि बहुभुज से संबंधित आपका कोई प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें।